Hello viewers, आज मैं बनाऊँगी hare matar ki daal tadka, जो बहुत ही बनाने में सिंपल होगी और खाने में बहुत ही tasty होगी। तो शुरू करते हैं hare matar ki daal tadka बनाना।
hare matar ki daal tadka बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 400 ग्राम हरे मटर के दाने लिए हुए हैं और दो प्याज को बारीक काट लिया है, दो टमाटर को बारीक काट लिया है, एक इंच अदरक के टुकड़ा को थोड़ा सा लंबाई में काट करके ले लिया है और थोड़ा कूट करके टमाटर के ऊपर रख लिया है। एक चम्मच लहसुन का पेस्ट है। अब गैस पर पतीले में दो गिलास पानी चढ़ाएँगे और उसमें मटर के दाने बॉयल होने के लिए रखेंगे। ढक्कन लगा देंगे इसके ऊपर और फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। और तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जीरा लिया है, आधी इंच दालचीनी का टुकड़ा है, एक बड़ी इलायची है, एक लाल मिर्च है, सूखी लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता है और थोड़ी सी हरा धनिया ले लेंगे। कढ़ाई चढ़ाएँगे और कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। ये गर्म हो गया है। अब इसके अंदर तेज़पत्ता, जीरा, लाल मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची सबको डाल लेंगे और थोड़ा सा इसे रोस्ट कर लेंगे, चटकने देंगे जीरा को। जीरा हमारा चटक गया है और लाल मिर्च भी थोड़ा सा फ्राई हो गया है। अब एक चुटकी हींग डालेंगे। मटर के सब्ज़ी जब भी बनाएं तो हींग का इस्तेमाल ज़रूर करें, हेल्थ के लिए अच्छा होता है, पेट के लिए बढ़िया होता है। अब इसमें धनिया के पत्ती भी डाल देंगे बारीक करके। इससे सब्ज़ी में जो फ्लेवर होगा बहुत ही अच्छा होगा, सब्ज़ी का फ्लेवर और स्वाद भी। अब इसमें बारीक किया हुआ प्याज को डाल लेंगे और गोल्डन होने तक इसे फ्राई करेंगे। और दूसरी तरफ मैंने मटर चढ़ाया हुआ है बॉयल होने के लिए, उसे एक बार पलट लेंगे। अब हमारा प्याज भी लगभग होने ही वाला है, आप देख सकते हैं ये अच्छे से भून गया है, गोल्डन हो गया है। अब इसके अंदर टमाटर को ऐड करेंगे और अदरक भी साथ में, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर मसाला को ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर है, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और दो चम्मच नमक डालेंगे। नमक और मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे।
और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और कलर के लिए एक चम्मच छोटी चम्मच से कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें जो एक चम्मच मैंने लहसुन का पेस्ट रखा हुआ था उसे डालेंगे और इसी कटोरी से आधी कटोरी पानी को ऐड करेंगे इसके अंदर। डाल लेंगे पानी को। अब सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगाकर लो टू मीडियम फ्लेम पे लगभग पाँच मिनट पकाएँगे। लगभग मटर के दाने को सात मिनट हो गया बॉयल होते हुए, इसे चेक कर लेंगे ये पका है या नहीं। एक मटर के दाने को देखेंगे इसे दबा करके अच्छे से मैश हो रहा है, बिल्कुल हो गया परफेक्ट। अब गैस को ऑफ़ करेंगे और आधा से ज़्यादा, आधा से थोड़ा सा ज़्यादा मटर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। बाकी मटर को पानी में ही रहने देंगे, गर्म पानी में, और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे आधा मटर को। अब मसाला को पकते हुए पाँच मिनट हो गया है, खोल के देख लेंगे। ये अच्छे से पक गया है। अब इसे बराबर चलाते हुए, पलटते हुए, मैश करते हुए मसाला को भून के तैयार करेंगे तेल छोड़ने तक। जाली वाले पलटे से इसे मैश करेंगे ताकि ये अच्छा से मैश हो जाए इस तरह से। बस दो तीन मिनट के अंदर अंदर मसाला हमारा रेडी हो जाएगा। हाई फ्लेम पे मसाला को फ्राई करेंगे, ये लगभग हो ही गया है। अब इसके अंदर जो पानी वाला मटर है उसे ऐड करेंगे पानी के साथ। उसी पानी को मैंने इस्तेमाल किया है जिसमें मैंने मटर को बॉयल किया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो प्लेट में मैंने मटर निकाले हुए थे ठंडा होने के लिए, उसे मिक्सी जार में डाल करके इसे ग्राइंड कर लेंगे। आधा कप पानी डाल करके बारीक इसका पेस्ट बना लेंगे एकदम। आधा कप पानी डाल लेंगे। इस तरह से इसे ग्राइंड कर लेंगे एकदम बारीक सा। अब मटर के पेस्ट को ग्रेवी में ऐड करेंगे। सबको अच्छे से निकाल लेंगे मटर के पेस्ट को और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर। अब मिक्सी जार में थोड़ा पानी डाल करके इसे भी अच्छे से निकाल लेंगे, जितने लगे हुए हैं जार में वो सबको निकाल लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। अब ढक्कन लगा करके पाँच मिनट पकाएँगे। फ्लेम को लो से थोड़ा ज़्यादा रखेंगे, हाई बिल्कुल भी नहीं करेंगे और मीडियम भी नहीं रखेंगे। लगभग पाँच मिनट हो गया है, खोल के देख लेते हैं। बस हमारा हरे मटर का दाल तड़का तैयार है।
आप अपने हिसाब से गाढ़ा पतला कर सकते हैं, पर मुझे तो इतनी गाढ़ी अच्छी है। मैं इतनी पे ही बंद कर दूँगी गैस को और सब्ज़ी को निकाल लूँगी। अब इसमें तड़का लगाएँगे। हरे मटर के दाल तड़का है तो तड़का लगाना ज़रूरी है, तो घी का तड़का लगाएँगे। इसके लिए मैंने पैन चढ़ाया हुआ है गैस पे, उसमें आधा चम्मच घी डाल रही हूँ और एक हरी मिर्च को और थोड़ी सी अदरक को लंबाई में काट रखा है, उसे मैं घी मेल्ट होने पर डालूँगी। घी हमारा लगभग मेल्ट हो गया है। अब इसके अंदर हरी मिर्च और अदरक को डालेंगे और गैस को ऑफ़ कर देंगे। और इसमें मैं कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो और नहीं भी। बस हमारा तड़का तैयार है। अब सब्ज़ी के अंदर तड़का लगाएँगे, है ना, एकदम परफेक्ट हरे मटर की दाल तड़का। ये बहुत ही खाने में स्वादिष्ट लगती है दाल तड़का। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, रोटी, पूड़ी, पराठा, नान या चावल। खाइए, एंजॉय कीजिए, एक बार ज़रूर बनाइए इस रेसिपी को। अगले रेसिपी के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय।